सो गाइस, अगर आप भी अपने बाइक्स में आए हुए स्क्रैच को लेकर परेशान हैं तो चिंता की कोई बात नहीं है दोस्तों। आप देख सकते हैं किस तरह से पलक झपकते हर एक स्क्रैच का इलाज इस स्प्रे के पास है दोस्तों। आप देख सकते हैं पलक झपकते हमारे एलॉय व्हील में आया हुआ स्क्रैच गायब हो गया है दोस्तों। और मज़े की बात है कि ये स्प्रे आपके बाइक्स की हर एक पार्ट में काम करने लायक है दोस्तों, मतलब कि आप इस स्प्रे को कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि सबसे ज़्यादा जो डिस्कलर होने वाला पार्ट्स होता है दोस्तों, वो होता है हमारा ब्रेक और क्लच लीवर। अब दोस्तों फ़र्क नहीं पड़ता है कि बाइक का कौन सा पार्ट्स है, ब्रेक लीवर है, क्लच लीवर है या फिर कौन सा बाइक है, पैशन है, पल्सर है, आप हर बाइक और हर पार्ट्स को दोस्तों रिपेयर कर पाओगे बिल्कुल घर में आसानी से। बस इस वीडियो को देखते रहिए दोस्तों। चैनल पे नए हो इसी तरह के इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स के लिए दोस्तों चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों एक चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि अगर आपके बाइक की साइलेंसर का जो पेंट है वो बहुत जल्दी जल्दी जा रहा है दोस्तों, तो किसी नॉर्मल स्प्रे के बजाय दोस्तों हीट रेजिस्टेंट स्प्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसका अनबॉक्सिंग के साथ साथ मैं आपको उससे यूज करके भी दिखाने वाला हूं कि आप किस तरह से जो है वो साइलेंसर को फिर से रीपेंट कर पाएंगे हमारे स्प्रे पेंट के द्वारा। जानकारी के लिए बताओ दोस्तों कि हमारा साइलेंसर लॉन्ग टूर के द्वारा दोस्तों 200 से लेकर के 215 डिग्री सेल्सियस तक गर्म हो सकता है। दोस्तों हमने यह प्रोडक्ट ली है अमेज़न से, चूँकि इसका सेल चल रहा है इसलिए हमें ये काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में मिला हुआ है। चलिए इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। वैसे मैंने डिलीवरी लेते समय इसको पहले ही खोल करके चेक कर लिया था, क्योंकि जो भी मैं ऑनलाइन चीज़ें मंगाता हूँ डिलीवरी लेते समय दोस्तों उसकी चेकिंग कर लेता हूँ। अब दोस्तों ये है हमारे हाथ में बॉटल, आप देख सकते हैं निप्पो पेंट का ये बॉटल है, प्लेक थाउजेंड इसका सीरीज़ नाम है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से यह बॉटल दिख रहा है और ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है, यही कारण है कि मैंने इसे परचेज किया है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कि ये 300 सौ एम एल का है, साथ ही साथ 300 सौ एम एल के लिए दोस्तों आपको प्राइस तीन सौ तीस रुपये प्रिंट है, लेकिन चूंकि जैसे मैंने बताया अभी अमेजन प्राइम का ऑफ़र चल रहा है दोस्तों, तो उस ऑफ़र के तहत ये मुझे सिर्फ दो सौ नौ रुपये में मिला है। तो चलिए दोस्तों इसकी तो हो गई है अनबॉक्सिंग। अब हम अपने बाइक पे इसे इस्तेमाल करके दिखाते हैं कि आखिरकार इसको किस तरह से इस्तेमाल करना है। दोस्तों सबसे पहले तो मैं बता दूं ये स्प्रे पेंट मल्टी कलर में अवेलेबल है। हमें ब्लैक कलर की ज़रूरत थी इसलिए मैंने जो है ब्लैक कलर ही ऑर्डर किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको इसे इस्तेमाल करने से पहले कुछ सावधानियां भी बरतनी चाहिए, जैसे कि इसे इस्तेमाल करने से पहले दोस्तों जिस भी पार्ट में आपको इसे यूज करना है उसको अच्छे तरीके से सैंड पेपर के मदद से दोस्तों साफ़ कर सकते हैं। अगर बेहतर फिनिश चाहते हैं तो 400 ग्रेड वाला सैंड पेपर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इसे स्प्रे करने के लिए इसे सफाई के बाद में एक चीज़ और ध्यान देंगे कि जहाँ पे हमें इसे इस्तेमाल करना है वहाँ से लगभग लगभग दोस्तों एक फीट की दूरी से इसे स्प्रे करना है। ठीक उतना ही आप जितना ये बॉटल है दोस्तों, जितना बड़ा बॉटल है उतना ही दूरी से इसको स्प्रे कर सकते हैं, तब आपको बेहतर फिनिश के साथ साथ अच्छा लॉन्ग लास्टिंग कलर भी मिलेगा। दोस्तों आप नज़दीक से अगर स्प्रे करने जाएंगे तो आपको वो बेहतर फिनिश नहीं मिलेगी दोस्तों, एक ही जगह पे आपको जो पेंट है वो इकट्ठा हो जाएगा और वो एक मोटी परत के साथ साथ कुछ देर बाद वो उजड़ जाएगा। आप देख सकते हैं एलॉय व्हील में बहुत ज़्यादा स्क्रैच आ चुका है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। उसके बाद दोस्तों बाइक के दूसरे पार्ट में भी आप देख सकते हैं कि स्क्रैच आ चुका है, चूँकि हमारी बाइक जो है वो चार साल ऑलरेडी पुरानी है। तो चलिए सबसे पहले एलॉय व्हील से ही स्टार्ट करते हैं। बॉटल को इस तरह से करना है आपको ओपन, एक भी बार हमने इस्तेमाल नहीं किया इसलिए ये है सील पैक, तो सील को पहले हटाते हैं। अब आप देखें दोस्तों ये रेडी टू यूज है, लेकिन कुछ सावधानियां आपको बरतनी चाहिए, जैसे कि इस स्प्रे को इस्तेमाल करने से पहले आपको कम से कम दोस्तों दो से आ, तीन मिनट तक ज़ोर ज़ोर से दोस्तों इस तरह से हिलाना है, ताकि हमारा जो पेंट है दोस्तों वो अच्छी तरीके से मिल जाए, चूँकि हमने इसे एक बार भी इस्तेमाल नहीं किया है। अब चलिए दोस्तों हमें इससे मिलाने के बाद में अब इसका करते हैं इस्तेमाल, और आप देख करके कमेंट बॉक्स में बताना कि आखिरकार इसका फिनिश आपको कैसा लग रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं वहाँ पे एक स्क्रैच है और हम करेंगे इससे इस्तेमाल लगभग एक फीट की दूरी से, और आप देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया फिनिश के साथ, पता भी नहीं चल रहा है कि पहले इस पे स्क्रैच भी था और ये हमारे जो व्हील का कलर है उससे बिल्कुल मैच कर जा।